एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। दोस्तों, भारत में हाई एंड काफ़ी electric स्कूटर एक के बाद एक लॉन्च होते जा रहे हैं, लेकिन जब भी एक proper high end electric motorcycle की बात आती है तो तब मैक्सिमम जो कमेंट आज भी आते हैं शुरू से ही वो यही होता है कि सर tork electric motorcycle से कोई जुड़ा अपडेट है तो प्लीज़ बताएँ, हम स्टिल उसका इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों गुड न्यूज़ है, इंतज़ार ख़त्म हुआ। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे tork electric motorcycle के लॉन्च से जुड़े कुछ नए अपडेट जो निकल कर आए हैं उन पर बात करेंगे। तो कहने की ज़रूरत नहीं है, इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो, पूरी ज़रूर देखिएगा और शेयर एंड लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आप मेरी वीडियोस रेगुलर देख रहे हो तो आपको आइडिया हो गया होगा कि कोई भी एक बढ़िया electric vehicle मार्केट में क्यों नहीं लॉन्च हो पाता। उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है फंडिंग का। टॉर्क के साथ भी कुछ ऐसा ही इशू था। वैसे भारत फोर्ज ने उसमें इन्वेस्ट किया था, लेकिन फिर भी वो अमाउंट इतना नहीं था कि एक फुल फ्लैश, एक फुल लेवल पर, एक अच्छे लेवल पर एक electric motorcycle को लॉन्च किया जा सके। लेकिन अब जो नया अपडेट निकल कर आया वो यही है कि भारत फोर्ज ने और ज़्यादा इन्वेस्ट करके तकरीबन तकरीबन सारा शेयर टॉर्क मोटरसाइकिल का उन्होंने बाय किया है। और मिस्टर अमित कल्याणी जो कि डिप्टी एमडी हैं भारत फोर्ज के, उन्होंने कंफर्म किया है कि इंटरव्यू में कि बिल्कुल बहुत जल्द ना सिर्फ एक electric motorcycle, electric three wheeler को भी लॉन्च करेंगे। और इन electric vehicle प्रोडक्ट्स की जो डेब्यू डेट रखी है वो है इसी साल, बिल्कुल इसी साल नवंबर में, नवंबर 2021। और इन सब के लिए भारत फोर्ज आने वाले महीनों में 200 से लेकर 250 करोड़ तक इन्वेस्ट करेगा। पुणे बेस्ड भारत फोर्ज, उनकी प्लानिंग है कि आने वाले समय में बिल्कुल 5 to 6% minimum market share वो अचीव करना चाहते हैं। बिल्कुल दोस्तों, ये एक बड़ी खबर है, एक बड़ी खुशखबरी वाली खबर है। काफ़ी लोग, काफ़ी व्यूवर्स इंतज़ार कर रहे थे। मैं भी पर्सनली इस electric motorcycle का इंतज़ार कर रहा था। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये था कि ये एक pure 100% made in India product है। दोस्तों इस गुड न्यूज़ के साथ साथ आज हम ये भी बात करेंगे कि क्यों एक बढ़िया, एक हाई एंड भारत का आर एन डी वाला एक pure made in India product अच्छा होने के बावजूद भी क्यों लॉन्च नहीं हो पाता है। इसके पीछे बिल्कुल सबसे बड़ा रीज़न है फंडिंग। अगर मैं बात करूं हीरो electric, ओकिनावा, एथर, अब ओला electric की बात करूं, इन सभी के सक्सेस होने के चांसेस सबसे ज़्यादा है। उसका रीज़न यही है कि इनके पास अच्छी खासी फंडिंग है।
इस बात को और अच्छे से समझने के लिए मैं आपके साथ एक और बढ़िया एग्जाम्पल रखता हूँ। हम सब जानते हैं कि अभी हाल में ही फिफ्टीन अगस्त को भारत के दो high end electric scooter launch हुए हैं। एक है बाय ओला electric और दूसरा है सिंपल एनर्जी का सिंपल वन electric स्कूटर। दोस्तों, अगर आप मेरे कमेंट्स को ध्यान से पढ़ो तो आप देखोगे कि 10 में से सिक्स टू सेवन व्यूवर्स को सिंपल एनर्जी का सिंपल वन electric स्कूटर ज़्यादा पसंद है। बेसिक जो चार बड़े रीज़न है वो है डिज़ाइन, रेंज, प्राइस और एक उसका मेड इन इंडिया प्रोडक्ट होना। जबकि हम जानते हैं कि ओला electric का टर्गो एम्स्टर्डम बेस्ड जो ईवी स्टार्टअप था टर्गो, उसी का कॉपी पेस्ट यहाँ पर लॉन्च किया जा रहा है। जबकि सिंपल वन पूरी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, यहाँ खुद उन्होंने जो आर एन डी की है, डिज़ाइनिंग की है, इवन पेटेंट भी उससे जुड़े काफ़ी सिंपल एनर्जी के पास हैं। लेकिन फिर भी इन सब पॉइंट्स के बावजूद भी जो ज़्यादा सक्सेस कामयाब होने के चांसेस हैं अगर बात करूँ तो वो है ओला electric. उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि इन्वेस्टमेंट बहुत बड़े लेवल पर की जा रही है, मास स्केल पर 2400 करोड़ 2400 करोड़ इन्वेस्ट किया जा रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा electric टू व्हीलर प्लांट बनाया जा रहा है तमिलनाडु में। ज़्यादा अवेलेबिलिटी मास स्केल पर बनाने की बात अगर बात करें तो जितनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी होगी उतना ज़्यादा इसको बड़े लेवल पर आप लॉन्च करोगे और उतनी ज़्यादा उसकी सेल फिगर रहेगी। आई थिंक आप समझ गए होंगे कि कितना फ़र्क पड़ता है एक फंडिंग होने से। फ़िलहाल उम्मीद कर सकते हैं, होप कि इस नवंबर में टॉर्क मोटरसाइकिल से जुड़ा कोई अपडेट ज़रूर निकल कर आएगा या उससे पहले भी कोई अपडेट आएगा तो आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।